होप आप सब लोगों ने प्रीवियस वीडियो लेक्चर्स पूरे अटेंड किए हैं और आप लोगों को सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। मैंने जो लास्ट वीडियो लेक्चर में आप लोगों को समझाया था, राइट। तो हम आज अपने वीडियो लेक्चर को आगे कैरी ऑन करते हुए अपनी क्लास को हम आज कुछ नेक्स्ट टॉपिक्स पढ़ेंगे M S Word, M S Word के। They are as follows, right. So we continue our topic. Here the topic contents are,
Um, today we study insert tab and home tab. Home tab हमने प्रीवियस लेक्चर में भी बच्चे पढ़ी थी कि हमने उसमें देखा था होम टैब के अंदर हम लोगों ने फॉर्मेटिंग इफेक्ट्स पढ़े थे प्रीवियस वीडियो में, बोल्ड, इटैलिक, कलर चेंज करना, right, cut copy paste, find and replace command, thesaurus feature, हमने ये कुछ अपने फीचर्स पढ़े थे एम एस वर्ड के, राइट। तो आज हम उन्हीं उसी चीज़ को आगे कंटिन्यू करेंगे जो हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग है। That was in home tab. आज हम सुपरस्क्रिप्ट और subscript that was used in your maths and science for equation like that x square, right. तो, uh, to place this two in the square we use superscript and subscript and the option is like that H two O, right. H two O option में जो हमें टू प्लेस करना है उसके लिए भी, राइट। तो जो हम बॉटम में टू प्लेस कर रहे हैं एच टू ओ, ये जो टू हम प्लेस कर रहे हैं that was due to subscript, और जो हम ये एक्स की पावर टू कर रहे हैं that was due to superscript, right. हम आज चेंज केस पढ़ेंगे बच्चे, उसके बाद हम अलाइनमेंट्स और बुलेट लिस्ट, ये कुछ टॉपिक हैं। अगर हमारा ये कंटेंट कवर हो जाता है उसके बाद हम आज इंसर्ट टैब में ये कुछ टॉपिक्स पढ़ेंगे। अब हम इन टॉपिक्स को, अ, कंटिन्यू करते हुए देखते हैं, वही हम आज भी इसको प्रैक्टिकली बेस्ड देखेंगे, लेकिन उससे पहले बस हम थोड़ा सा एक बार थ्योरेटिकल देखते हैं। थ्योरेटिकल में क्या है बच्चे, सुपरस्क्रिप्ट और सबस्क्रिप्ट जैसे मैंने आपको बताया है। सुपरस्क्रिप्ट क्या होता है, सुपरस्क्रिप्ट, सुपरस्क्रिप्ट मीन्स कि लाइक that अगर मैं आपको बोलूँ कि एम एस वर्ड में आपको जैसे आपके क्वेश्चन पेपर बनते हैं, मैथ्स के क्वेश्चन पेपर आपके हम प्रिंट करते हैं, टाइप करके देते हैं, जो भी है, अगर उसमें इक्वेशन हमें, अ, लिखनी है इस तरीके से x plus y square plus z square, तो बच्चे जेड एक्स वाई जेड तो बहुत ईजीली आप कीबोर्ड से टाइप करके लिख देंगे। अगर आप एक्स के बाद टू टाइप करते हैं तो वो टू इस तरीके से लिखा आता है, प्लस वाई के बाद आप टू लिखते हैं तो इस तरीके से, प्लस जेड के बाद आप टू लिखते हैं तो इस तरीके। बट हमें तो ये पावर में यूज़ करने, राइट। तो पावर में यूज़ करने के लिए हमें सुपरस्क्रिप्ट का ऑप्शन यूज़ करना पड़ता है। सुपरस्क्रिप्ट का यानी कि आपका जो होम टैब है उसी में मिलेगा आपको इस तरीके से एक्स की पावर टू। आपको मैं एक बार थ्योरेटिकल बताती हूँ, अब आपको ये यूज़ कैसे करना है। You will so We write that हम टाइप करेंगे एक्स देन आफ्टर जो हमारे फॉन्ट होम टैब में फॉन्ट में सुपरस्क्रिप्ट का ऑप्शन है, हम उसको एक्टिवेट करेंगे बच्चे, हम टू को प्रेस करेंगे राइट देन आफ्टर हमें प्लस का साइन चाहिए जो कि हमें ऊपर नहीं चाहिए एज यूजुअल फॉर्म में चाहिए तो हमें सुपरस्क्रिप्ट ऑप्शन को पहले डिसेबल करना पड़ेगा, बंद करना पड़ेगा, फिर हम प्लस का साइन यूज़ करेंगे। Then after we press Y फिर हम सुपरस्क्रिप्ट को इनेबल करेंगे, हम टू प्रेस करेंगे और फिर हम उसको डिसेबल करेंगे राइट दैट अब मैं आपको ये चीज़ एक बार प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके दिखाती हूँ सुपरस्क्रिप्ट एंड सबस्क्रिप्ट दोनों सेम ऑप्शन है, एक ही तरीके से होंगे। Now have a look on this students देखिए, इधर in the home tab font group में आपके पास जो ये ऑप्शन है एक्स के बेस में टू है और एक्स की पावर में टू है दैट वो सुपरस्क्रिप्ट एंड सबस्क्रिप्ट हम माउस के कर्सर को यहाँ पर लेके आते हैं तो ये देखिए, हमने एक्स स्क्वायर पे लेके आए तो that was superscript and x के बेस में जो है वो क्या है आपका सबस्क्रिप्ट राइट अब हम यहाँ पर टाइपिंग स्टार्ट करते हैं, कर्सर आपका ब्लिंक हो रहा है, हम डॉक्यूमेंट एरिया में टाइप करना स्टार्ट करते हैं I press here A right अगर मुझे ए के स्क्वायर में करना है, मैंने टू प्रेस किया तो बच्चे ये इस तरीके से लिखा जाएगा, जबकि मुझे ये इस तरीके से नहीं लिखना। मैं बैक स्पेस करके इसको डिलीट करती हूँ। मैं यहाँ पर सुपरस्क्रिप्ट ऑप्शन को एक्टिवेट करती हूँ। जैसे ही मैंने उसे एक्टिवेट किया है बच्चे तो देखिए वो ऑरेंज कलर से हाईलाइट हो गया, राइट। तो ये एक्टिवेट हो गया। अब मैं अगर टू प्रेस करती हूँ तो टू मेरा उसके पावर में जाएगा, एक की पावर टू। अब अगर मैं प्लस का साइन यूज़ करती हूँ, आई यूज़ here plus, तो प्लस का साइन भी मेरा पावर में यूज़ हो रहा है, बट मुझे पावर में यूज़ नहीं करना है, एज नॉर्मल यूज़ करना है। मैं बैक स्पेस करके पहले सुपरस्क्रिप्ट ऑप्शन को डिसेबल करूंगी। आई डिसेबल्ड इट, देखिए नॉर्मल ब्लू कलर में हो गया है। अब मैं प्लस का साइन यूज़ करती हूँ, then after I press B, B का स्क्वायर यूज़ करने के लिए मैं दोबारा से सुपरस्क्रिप्ट ऑप्शन को इनेबल करूँगी, put on two and then after मैं उसको डिसेबल कर दूंगी। इस तरीके से हम सुपरस्क्रिप्ट ऑप्शन यूज़ करते हैं। एंटर प्रेस करके मैं नेक्स्ट लाइन में मूव ऑन करती हूँ। यहाँ पे अगर मेरे को जैसे बच्चे साइंस में हम इक्वेशंस यूज़ करते हैं, हम बॉटम में जैसे एच टू अगर मुझे लिखना है, एच अगर मैं टू लिख रही हूँ तो सेम टू वैसे ही आएगा, तो मैं यहाँ पर सबस्क्रिप्ट ऑप्शन को एक्टिवेट करती हूँ। Subscript I use two, subscript option को मैं डिसेबल करती हूँ और I use O, H two O. ये स्मॉल है, ये मैंने कैपिटल में कर दिया, that was H two U O. तो this was your superscript and subscript हो गया बच्चे। अब इसके बाद देखिए, ये तो था हमारा सुपरस्क्रिप्ट और सबस्क्रिप्ट ऑप्शन। अब हम देखते हैं हमारा जो next, my next topic was Change case. Change case बच्चे नेम से सजेस्ट कर रहे हैं। जैसे क्या होता है कि हम काफ़ी बार, मैंने आपको कोई टेक्स्ट दिया या आप, मैंने आपको बोला कि राइट टेन और ट्वेल्व लाइन्स ऑन योर सेल्फ या राइट टेन और twelve lines on M S Word, computer, about your school, इस तरीके से आप सबने क्या किया, उसको अपनी लैंग्वेज में लिख दिया। लाइक that आपने फर्स्ट वर्ड कैपिटल किया और आपने उसके बाद अपना जो भी कंटिन्यू था। चेंज केस से क्या होता है कि विदाउट डिलीटिंग द कंटेंट आपने जो भी कंटेंट लिखा है आप उसके केस को चेंज कर सके। मीन्स अगर आपने स्मॉल में लिखा है तो आप उसको कैपिटल में कर सकते हो, कैपिटल में लिखा है तो स्मॉल में कर सकते हो, या फिर आपने सारा कैपिटल में लिखा है तो आप उसको सेंटेंस स्ट्रक्चर दे सकते हो, मीन्स फर्स्ट वर्ड कैपिटल बाकी सारे स्मॉल, इस तरीके से। तो चेंज केस ऑप्शन में बच्चे हमारे पास five cases, five options available हैं। The very first is upper case. Upper case में क्या है कि बच्चे आपने किसी भी टाइप से कोई भी टेक्स्ट लिखा है, अल्फ़ाबेटिक टेक्स्ट, और उस अल्फ़ाबेटिक टेक्स्ट को पूरे को सिलेक्ट करके अगर आप अपर केस पे क्लिक करते हैं तो जितना भी टेक्स्ट आपका कैपिटल वर्ड्स में हो जाएगा। लोअर केस सारा का सारा टेक्स्ट आपका स्मॉल लेटर्स में हो जाएगा। Sentence case, sorry, sentence case first word capital, बाकी सारे small, that was your sentence case. The fourth one comes here your capitalise each word, means कि जो भी आपका फर्स्ट वर्ड है वो आपका कैपिटल हो जाएगा, फर्स्ट लेटर जो है वो आपका कैपिटल हो जाएगा। The last one is toggle case, last one is toggle case. Toggle case थोड़ा सा अलग है बच्चे। टोगल केस में आपने जो भी सेंटेंस लिखा है उसका first letter, the very first letter आपका स्मॉल रहेगा, बाकी सारे कैपिटल हो जाएंगे, राइट। तो हम इसी को प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट करके देखते हैं। हेयर हम यहाँ पर इम्प्लीमेंट करके देखते हैं बच्चे। मैं इस लाइन को सेलेक्ट कर लेती हूँ पूरी को, मैंने इस लाइन को सेलेक्ट किया। हमारा चेंज केस भी आपका होम टैब के अंदर फॉन्ट वाले ग्रुप में ही आपको मिलेगा। चेंज केस का जो साइन होता है वो ये है, कैपिटल ए और स्मॉल ए के साथ चेंज केस। यहाँ पे हम इस ट्रायंगल पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास ये पांच ऑप्शंस अवेलेबल आते हैं। मैं फर्स्ट इस पे क्लिक करती हूँ तो that was sentence case जिसमें ये ऑलरेडी लिखा हुआ था। फर्स्ट हमारा कैपिटल था, बाकी सारे स्मॉल थे, तो हमें कोई चेंज नहीं मिलेगा। Then after मैंने क्लिक किया लोअर केस, तो बच्चे देखिए यहाँ पे ये सारे आपके स्मॉल वर्ड्स में हो जाते हैं। Then after I click on upper case, हमारे सारे वर्ड्स कैपिटल में चेंज हो जाते हैं। Then after I again click on lower case, सारे दोबारा से आपके स्मॉल वर्ड्स में हैं। कैपिटलाइज ईच वर्ड, हर वर्ड का फर्स्ट अल्फ़ाबेट आपका क्या है यहाँ पर कैपिटल में आ जाता है। And the last one is toggle case, जो सबसे डिफरेंट है वो ये है कि आपका जो फर्स्ट अल्फ़ाबेट होगा वो स्मॉल होगा और बाकी सारे कैपिटल, फर्स्ट स्मॉल बाकी कैपिटल, स्मॉल कैपिटल। तो इस तरीके से आप चेंज केस भी अप्लाई कर सकते हैं, राइट।
ये तो था हमारा चेंज केस। तो हमने अभी तक अपने दो टॉपिक क्लियर कर लिए हैं। टू टॉपिक्स जो हमने भी थ्री हो गए वैसे तो subscript, superscript and change case. Then after alignment, जिसका हमने लिटिल थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन प्रीवियस वीडियो में भी किया था कि हमें हम, हमारा जो टेक्स्ट है उसको किस तरफ अलाइन करना है, राइट साइड में अलाइन करना है, लेफ्ट साइड में या सेंटर में या जस्टिफाई, ना ज़्यादा लेफ्ट ना ज़्यादा राइट, इस तरीके से। तो जस्टिफाई को हम इतना ज़्यादा नहीं रखते हैं, हमारे तीन जो मेन है वो है लेफ्ट राइट एंड सेंटर। उसके बाद बच्चे जो बुलेट लिस्ट है, बुलेट लिस्ट क्या है आपकी कि जब आप कोई भी टेक्स्ट लिखते हो, कोई हेडिंग लिखते हो आप, और उसके जब सब पार्ट्स में उसको डिवाइड करते हो तो जो वन टू की थ्री की नंबरिंग है ये, या फिर आप जो ये होता है कि इस तरीके से आप अपने टेक्स्ट को लिखते हैं, ये चीज़, ये जो लिस्ट लगती है इसके लिए भी हमारे पास ऑप्शन है कि ऑटोमेटिक ये लिस्ट हमारी लग जाए। तो that was bullet list, number list, ये हमारी कुछ लिस्ट होती है। जैसे कि अगर आप हम इम्प्लीमेंट करके देखना चाहते हैं तो हम इम्प्लीमेंट करके देखते हैं। देखिए इधर हमने लास्ट में पढ़ा था कि पेज ओरिएंटेशन टू टाइप्स का होता है, पोर्ट्रेट एंड लैंडस्केप। तो मुझे यहाँ पे पोर्ट्रेट और लैंडस्केप के आगे वन और टू की नंबरिंग देनी है, टू टाइप्स की है, राइट। मैं पहले इसको सेलेक्ट करती हूँ। नंबरिंग देने के लिए वही होम टैब के अंदर ही होता है हमारा, यहाँ पे नंबरिंग हम जो देते हैं ये हमारी जो अलाइनमेंट है इनसे जो ऊपर वाली है ये, राइट, इनके अंदर हम नंबरिंग देना दे सकते हैं। अब नंबरिंग के लिए हमारे पास ऑप्शन है, हम कौन सी नंबरिंग देना चाहते हैं। जो ये फर्स्ट है that was bullets, यानी कि आपकी डॉट डॉट्स इन इस तरीके से आएंगे। अगर आपको डॉट्स लगानी है, टिक का ऑप्शन है, ये जो हम यूज़ करते हैं नंबरिंग के आगे, ये भी यूज़ कर सकते हैं। वन टू थ्री की नंबरिंग यूज़ करनी है आपको, one two three A B C D ये नंबरिंग यूज़ करनी है, या फिर नंबरिंग के भी आपको सब पार्ट्स यूज़ करने हैं। फर्स्ट पार्ट उसका ए पार्ट है, फिर उसमें भी सब पार्ट्स हैं। तो हम यहाँ पर यूज़ कर लेते हैं, चलिए हम नंबरिंग ये वाली यूज़ कर लेते हैं, राइट। तो ये देखिए हमारे लैंडस्केप और पोर्ट्रेट के आगे हमारी नंबरिंग लिख के आ जाती है, that was bullet list, number list. हम ये लिस्ट लगाते हैं अपने कंटेंट के आगे अगर हम उसको सब पार्ट्स में डिवाइड कर रहे हैं, राइट। ये हमारा अलाइनमेंट है जो कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में भी बताया था। सिलेक्टेड है लैंडस्केप और पोर्ट्रेट। अगर मैं लेफ्ट करती हूँ तो मेरा पूरा पोर्शन लेफ्ट साइड में अलाइन हो जाएगा, मैं राइट साइड में करती हूँ तो ये राइट साइड में हो जाता है। अगर मैं सेंटर अलाइनमेंट लगाती हूँ तो ये सेंटर में अलाइन हो जाता है। तो ये जितने भी ऑप्शंस थे बच्चे, ये सारे के सारे मेरे जो ऑप्शंस थे वो होम टैब में थे। मैं आपको फाइंड और रिप्लेस की कमांड इसमें एक बार और दोबारा से बता देती हूँ। फाइंड एंड रिप्लेस की कमांड लगाने के लिए देखिए कि यहाँ पर मैं सबसे पहले तो control H shortcut key press करूँगी। इस तरीके से एक विंडो ओपन होके आती है फाइंड एंड रिप्लेस के लिए। मुझे यहाँ पे अगर मैं फाइंड, सिर्फ मुझे सर्च करना है, कुछ नहीं करना, बस देखना है कि ये वर्ड कहाँ कहाँ लिखा हुआ है, तो मैं यहाँ पर सर्च करके देख सकती हूँ। इसके साथ साथ अगर मुझे रिप्लेस करना है, ठीक है, तो मैं रिप्लेस भी कर सकती हूँ। जैसे मैं अगर यहाँ पे कोई वर्ड सेलेक्ट करती हूँ वी,
कि मुझे वी जो वर्ड है इसको सर्च करना है और वी को मुझे रिप्लेस करना है अस से या फिर यू से, राइट। फाइंड क्या करना है, वी करना है, रिप्लेस क्या करना है, यू। मैं क्या करती हूँ, रिप्लेस ऑप्शन पे रिप्लेस ऑल करूँगी तो ये ऑटोमेटिकली जहाँ पर भी है सबको एक साथ रिप्लेस कर देगा। मैंने रिप्लेस का बटन इसलिए यूज़ किया कि पहले रिप्लेस करने से पहले ये मुझसे परमिशन मांगे, राइट। तो मैंने रिप्लेस किया तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है, इसने हाईलाइट किया कि इधर आपका वी है। मैं अगर यहाँ पे करती हूँ रिप्लेस नेक्स्ट तो यहाँ पे ये यू में चेंज हो गया, नेक्स्ट के ऊपर जा चुका है, राइट। इसको भी मुझे चेंज करना है, I click on replace, then it goes on the next, I click on replace और इसने रिप्लेस कर दिया है। तो मेरा सारा जो कंटेंट था वो रिप्लेस हो चुका है, राइट। तो इस तरीके से मैं अपने टेक्स्ट को फाइंड एंड रिप्लेस का ऑप्शन भी यूज़ कर सकती हूँ, राइट। तो हमारे आज होम टैब में ये कुछ बेसिक कंटेंट्स थे जो हमें करने थे, find and replace, home tab के अंदर और क्या-क्या ऑप्शंस होते हैं, हम ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। इसी के साथ साथ आपको होम टैब में एक चीज़ और बतानी थी, जैसे हम नीचे ही चलते हैं। देखिए बच्चे, मैंने यहाँ पे पेज ओरिएंटेशन लिखा है, राइट। पेज ओरिएंटेशन पे मैंने कलर किया है, इसकी स्टाइल चेंज किया है, अंडरलाइन ऑप्शन किया है। इसके साथ साथ मैं दो तीन चीज़ें और कर देती हूँ, जैसे मैं इसको सेलेक्ट करती हूँ, थोड़ा सा इसका टेक्स्ट बड़ा कर देती हूँ, राइट। कलर तो चेंज है ही, अंडरलाइन भी हो रहा है ये। तो ये मैंने इस पर कुछ फॉर्मेटिंग अप्लाई किया, मतलब चेंजेस, कुछ इफेक्ट्स डाले मैंने पेज ओरिएंटेशन पे। अब मान लीजिए सेम टू सेम मुझे हेडर एंड फुटर जो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, इस पे भी सेम जो पेज ओरिएंटेशन पे फॉर्मेटिंग इफेक्ट्स है वो मुझे हेडर एंड फुटर पे भी अप्लाई करने में पास दो तरीके। द फर्स्ट वे जो कि बहुत लेंदी होता है, मैं हेडर एंड फुटर को सेलेक्ट करती हूँ, फिर वो ही ऊपर जाती हूँ, यहाँ से स्टाइल चेंज करती हूँ, इसका साइज़ चेंज करूँगी, बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन, ये सारे ब्ला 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 मैं सारी चीज़ें इस पर अप्लाई करूँगी, राइट। और इनको करने में मेरे पास मेरा बहुत टाइम वेस्ट होगा, राइट। तो इसीलिए एम एस वर्ड ने एक फीचर आपको और दिया है, that was format painter tool, right. Format painter tool क्या होता है बच्चे? फॉर्मेट पेंटर टूल भी आपका होम टैब में अवेलेबल होता है। आपको, आपको जिस भी टेक्स्ट का इफेक्ट दूसरे टेक्स्ट पे डालना है, पहले उस टेक्स्ट को एक बार आप सेलेक्ट कीजिए। जैसे मुझे इसका करना है, मुझे पेज ओरिएंटेशन का इफेक्ट डालना था, तो मैंने इसको सेलेक्ट किया। होम टैब के अंदर ही यहाँ पर आपका फॉर्मेट पेंटर ऑप्शन है, मैं यहाँ पे गई, मैंने इसको क्लिक किया। क्लिक करते ही मैं वो एक्टिवेट हो गया। जिसके ऊपर भी करना है बच्चे, मेरे को हेडर एंड फुटर पे करना। देखो अभी तक ये क्या है, कर्सर है, अभी तक ये एक कर्सर की तरह है। जैसे ही मैं हेडर एंड फुटर पे आती हूँ, ये एक ब्रश में चेंज हो गया है। मैं माउस का लेफ्ट क्लिक स्टार्ट करूँगी और जहाँ तक मुझे करना है उस पूरे टेक्स्ट को सेलेक्ट कर दूँगी, ठीक है। माउस के क्लिक से मैं उसको सेलेक्ट करूँगी। सेलेक्ट करके जैसे ही मैं उसको हटाती हूँ, जो ऊपर ऑप्शन फॉर्मेटिंग थी पूरी की पूरी फॉर्मेटिंग मेरी हेडर एंड फुटर पे भी लग गई। That was so easy and बहुत ईजीली और कम टाइम में आप इस चीज़ को अप्लाई कर सकते हो। That was format painter tool, जो कि होम टैब के अंदर ही आपका होता है फॉर्मेट पेंटर टूल का ऑप्शन, राइट। इसकी शॉर्टकट की होती है control plus shift alt plus shift plus C, right. तो ये आपका फॉर्मेट पेंटर टूल ऑप्शन है। ये सारी शॉर्टकट कीज बच्चे मैं आपको PDF में अवेलेबल कराऊंगी। वन मोर थिंग, कुछ बच्चों के डाउट्स थे कि मंडे ट्यूसडे में आपकी PDF आपको अवेलेबल नहीं हुआ, वेबसाइट ओपन नहीं, IT का कंटेंट नहीं मिल रहा था। तो बच्चे आपके टाइम टेबल के अकॉर्डिंग आपके जो IT का लेक्चर होगा वो लास्ट थ्री डेज में होगा वीक में, तो इस वजह से आपको वो चीज़ वहाँ पर नहीं मिलेगी। आपको कोई डाउट्स होते हैं तो आप उसको कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। You can ask in the comment box, कोई भी क्वेश्चन हो तो आप उस चीज़ को पूछ सकते हो। पहले अगर आप वहाँ पूछिए, अगर आपको वहाँ पर डाउट क्लियर नहीं होता है, मेरे से पहले आपके डाउट आप आपस में ही सोल्व कर लेते हैं। मैंने देखा है बच्चे आपस में आंसर दे रहे हैं, that was very good, आप एक दूसरे को कोऑपरेट कर रहे हो। तो पहले आप कमेंट बॉक्स में आपकी कोई भी क्वेरी है, कोई डाउट है सब्जेक्ट से रिलेटेड, तो आप पूछ सकते हो। I will solve it there. Most probably मैं सारी क्वेरीज देखती हूँ, तो वो सारी चीज़ें आप दे वहाँ पर पूछ सकते हो मुझसे, कोई भी क्वेरी हो तो, राइट। तो ये तो था हमारा होम टैब में कि हम होम टैब में क्या-क्या काम कर सकते हैं। तो हमारे होम टैब में ये सारे ऑप्शंस थे जिनको हम अप्लाई कर सकते हैं, राइट। अब हम नेक्स्ट अपने लेक्चर में आज के में ही हम पढ़ेंगे that was insert tab, कि हम इंसर्ट टैब में कैसे काम कर सकते हैं, राइट। तो हम अब अपना इंसर्ट टैब यूज़ करेंगे। इंसर्ट टैब में हमारे पास क्या है कि हम क्या-क्या चीज़ें एम एस वर्ड में इंसर्ट करा सकते हैं, ठीक है। टेक्स्ट के अलावा हम और क्या-क्या चीज़ें इसमें इंसर्ट करा सकते हैं, राइट। सो अब हम देखते हैं कि हमारे पास एक लुक देखिए आप, जो जो हमारे सिलेबस में हम वही करवाएंगे। वैसे तो यहाँ पे बहुत वास्ट है एम एस वर्ड। हम इंसर्ट टैब पे क्लिक करते हैं तो इंसर्ट टैब पे क्लिक करने के बाद जो हमारे सबसे पहले है कंटेंट that was tables, कि हम सबसे पहले टेबल्स इंसर्ट करा सकते हैं। कोई पिक्चर इंसर्ट करवानी हो हमें, हम क्लिप आर्ट इंसर्ट करा सकते हैं। आपको पता है टेबल तो आप टेबल बनाते हैं, कोई भी पिक्चर आपको इंसर्ट करानी है। क्लिप आर्ट्स यानी कि छोटी छोटी क्लिप्स होती है, छोटी छोटी इमेजेस होती हैं, वो आपको इंसर्ट करानी है। शेप्स, जैसे आप कोई डायग्राम बना रहे हो तो आपको अगर कोई शेप चाहिए तो ट्रायंगल है, रेक्टेंगल है, एरो है तो आप शेप्स इंसर्ट करा सकते हो। इसके बाद ये हमारे उसमें नहीं है चार्ट क्रिएट करना स्मार्ट आर्ट। इसके बाद हम चलते हैं हेडर एंड फुटर, जो कि हम पहले वीडियो लेक्चर में कर चुके हैं, header and footer. Then after page numbering है, that was also part of footer, but हम पेज नंबर डायरेक्ट भी इंसर्ट करा सकते हैं। देन आप सॉरी दिख नहीं रहा था इधर से, हेडर एंड फुटर हम इंसर्ट करा सकते हैं, पेज नंबर भी हम अलग से इंसर्ट करा सकते हैं। इसके बाद आता है बच्चे वर्ड आर्ट। वर्ड आर्ट में आपको जैसे कोई अपनी हेडिंग डालनी है और हेडिंग को आपको थोड़ा सा अपना स्टाइलिश बनाना है तो आप वर्ड आर्ट का यूज़ कर सकते हो इस तरीके से, ठीक है। ये मैंने वर्ड आर्ट का यूज़ करके किया हुआ है, जो कि आज हम देखेंगे। वर्ड आर्ट के बाद है आपका ड्रॉप कैप, ये भी आपके सिलेबस में है। इसके बाद इक्वेशंस और सिंबल्स। इक्वेशंस तो आपकी मैथमेटिकल्स इक्वेशन है। सिंबल्स में अगर कोई सिंबल आपको कीबोर्ड में नहीं मिलता है अपने में, आपको यहाँ पे जैसे पाई का साइन नहीं मिलेगा, तो ये जो साइन आपको सिंबल्स नहीं मिलते वो आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं सिंबल ऑप्शन में आके, तो आपको यहाँ पर वो ऑप्शन ज़रूर मिल जाएगा। तो ये इंसर्ट टैब है हमारी और इसमें आज हम अपना नेक्स्ट जो आज आगे का लेक्चर है वो यहीं से कंटिन्यू करेंगे, राइट। तो इस वीडियो लेक्चर पे मेरा क्वेश्चन है, अभी तक जो हमने किया था कि how many type of page orientation are there and what was the size of landscape orientation. Answer me in the comment box कि लैंडस्केप ओरिएंटेशन का साइज कितना होता है, राइट।